उपेश बगेल प्रेस कॉन्फरिंस के लिए नागपुर रवाना हुए हैं और इस दोरान उने केंद्रे कृशी विधेग को लेकर बड़ा बयान दिया है सीम ने कहा कि कानून से सीधे कृशी विधेग की संग्य धाची पर प्रहार हो रहा है बगेर राज्यों से चज़्चा किये बगेर किसी परामश केंद्र सरकार ने विधेग पास कर दिया मंडिया धीरे-धीरे समाप्त होती जाएंगी और उसके बाद आपका असली चहरा सामने आ जाएगा समर्थन मूली को लेकर कोई बात नहीं कही गई है जिस तरहें नोटबंदी से अर्थ व्यवस्था की कमर तोड़ दी उसी तरहें किसानों को भी विधेग बरबाद कर देगा जिसका सबसे बड़ा असर उपभुकताओं पर होगा मंदी में अनाज खरिदने के लिए उसे लैसेंज की जरुत में पेनकार के अधार नरfrist खरीदी कर सकता है बाहर भी खरीज सकता है इससे नुक्सान यह होगा कि मंदी में कुछ दिनों तक हो सकता है कि मंदी से बाहर में ज्यादा कीमाप्ति समगरी खरीदे उससे होगा ये कि किसान मंडी जाना बंतर देंगे मंडी के बिवास्ता धस्त हो जाएगी और जब मंडी की बिवास्ता धस्त हो जाएगी तो फिर इनका असली चहरा सामने आएगा